हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? Welcome back to my channel Lily ki life. तो अभी दोपहर का टाइम है और अभी मैं बाहर गई थी, थोड़ा मौसम आप लोगों को दिखाने पर दिखा नहीं पाई और वही सारे काम मेरे ख़त्म हो चुके हैं सुबह से। आज थोड़ा सा ब्लॉग लेट स्टार्ट हो रहा है। लेट क्या, हमेशा इसी टाइम में मैं स्टार्ट करती हूँ, सुबह के टाइम में नहीं हो पाता है। तो अभी बन रहा है खाना। तो सबसे पहले खाने में यहाँ मैं दिखा रही हूँ आपको साग बन रही है। साग में थोड़ा सा बैगन भी दिया हुआ आप लोग को दिख रहा होगा और इधर चावल पक रही है और उसके साथ बनेगा आलू और अंडे की सब्ज़ी। तो यहाँ पे सारी तैयारी मैंने कर ली है। ये देख सकते हो आलू बॉईल किया हुआ है, अंडा बॉईल किया हुआ है, मसाला भी रेडी है, प्याज भी रेडी है। तो ये साग पहले बन जाए फिर इसी कढ़ाई में मैं बनाऊँगी कि फिर दो सब्जी के लिए फिर क्यों दो बर्तन करना, इतनी ठंड में बर्तन धोना मतलब आफत है, पूछिए मत। तो साग मेरा कंप्लीट बन चुका है और बस इस साग को मैं जल्दी से थोड़ा सा फ्राई करना बाकी, तो इसको फ्राई करके मैं निकाल लूँगी और वही इसको खाली करके दूसरे मतलब इसी को थोड़ा सा पानी से धोकर मैं इसी में सब्ज़ी बनाऊंगी। चावल भी एक साइड पक रहा है, तो दाल वगैरह आज नहीं बना रही हूँ। तो साग है और जो सब्ज़ी बनाऊंगी अंडे की, इसमें झोल रहेगा, मतलब झोल बोलते हैं सब, कोई रस बोलते हैं कोई, वही रहेगा। तो उसके साथ चावल खाना हो सकता है, साग के भी साथ चावल खाना होता है। तो बस चावल साग को खाली किया, उसमें अंडे को फ्राई किया थोड़ा सा हल्दी देकर और वही तेल में प्याज दिया, फिर मसाला पीस कर रखी थी उन मसालों को दिया और यहाँ पे टमाटर भी दे दिया। टमाटर देने के बाद तुरंत मैं नमक देती हूँ, टमाटर देती हूँ उसके बाद ही मैं नमक देती हूँ ताकि टमाटर जो अच्छे से पक जाए। तो बस इसको यहाँ पे ढक दिया है कि ताकि अच्छे से कम आंच पे मसाला भुने। और इधर चावल पक गया था इसलिए मसाले को थोड़ा सा गैस कम कर दिया है और तब तक ये चावल का जो माड़ है मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो मेरे घर में कुकर वाला चावल कोई नहीं खाता है, हमारे यहाँ हमेशा बॉयल करके जो चावल पकाते हैं ना वही हम लोग चावल खाते हैं। तो चावल जो पकने के बाद उसको हम लोग माड़ बोलते हैं, बहुत जगह पे बोलते होंगे। तो माड़ चावल का जो पानी अच्छे से मैंने निकाल दिया है और इसको फिर एक कुछ मिनट के लिए, मैंने हाफ मिनट के लिए मैं फिर से गैस पे चढ़ा देती हूँ ताकि नीचे में जो भी थोड़ा बहुत रह जाए वो सूख जाए और चावल थोड़ा ड्राई ड्राई रहे। तो इधर देखिए मसाले से ढक्कन मैंने हटाया है और मसाला भी अच्छे से मेरा भुन ही चुका है लगभग। तो थोड़ा सा इसको और भूनूंगी मैं और भुनने के बाद फिर मैंने वही आलू डाल दिया, जो बॉईल किया हुआ आलू था ना इसको डाल दिया। तो उसको भी मसाले के साथ मैं थोड़ा सा यहाँ पे भून रही हूँ ताकि जितना अच्छे से मसाला भुने सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। और लास्ट में मैंने कसूरी मेथी भी दिया था, देख सकते हो आपको ब्लैक ब्लैक जो दिख रहा है वो कसूरी मेथी है। और बस यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है जितना मुझे चाहिए। तो बस उसको भी थोड़ा सा बॉयल होने दिया और ये सब्ज़ी भी मेरी बिल्कुल रेडी है। बहुत बार मैंने दिखाया है इसकी रेसिपी, तो सिंपल सी रेसिपी है। जनरली ये सब की सब्ज़ी की एक ही तरह की ही रेसिपी होती है। तो यहाँ पर देखिए मेरी सब्ज़ी भी बिल्कुल रेडी है और उसके बाद फिर वही खाना पीना अब हो चुका है और अब मैं आ चुकी हूँ अपने कमरे में।
तो दोपहर के तीन बज चुके मैं वही टाइम आपको दिखा रही, बोल रही थी। तो सबका खाना पीना हो चुका है और बस इस टाइम में ही थोड़ा सा टाइम मिलता है तो मैं आ चुकी हूँ अपने कमरे में और वही वीडियो एडिट करना होगा तो वीडियो एडिट करती हूँ या थोड़ा सा फ़ोन में देखना होता है होता है ना सारा दिन काम काम तो नहीं कर सकते, थोड़ा सा टाइम अपने लिए भी निकालना चाहिए। और वही मोबाइल में थोड़ा सा मुझे अगर देखना होता है किसी की वीडियो या कुछ भी वो सब करती हूँ। और इस टाइम में ही कुछ मुझे अपने रूम का भी कुछ काम करना होता है तो मैं करती हूँ। तो बस अभी तो ठंड में बिल्कुल कुछ भी करने का मन ही नहीं कर रहा, बस लग रहा है चुपचाप बैठे रहूँ, फ़ोन चलाते रहूँ। और वही हुआ, थोड़ा देर फ़ोन मैंने देखा और फिर नीचे आ गई थी। आजकल दिन इतनी जल्दी पार हो जाता है कि पूछिए मैं तीन तभी बज रहे थे और अभी चार, सवा चार बज चुके हैं। और यहाँ पर मैं आई हूँ, अभी पीछे हमारे घर के पीछे ग्राउंड है तो वहाँ कुछ बच्चों के साथ खेल रहा है फुटबॉल। और आज तो कुछ ज़्यादा ही वो खेल रहा है, ऐसे स्कूल से ढाई बजे आता है, खाना पीना करते करते तीन, सवा तीन बज जाते हैं। और आज तो संडे है इसलिए और ज़्यादा ही खेल रहा है कि आज संडे है, छोड़ दीजिए, कोई ट्यूशन वाले भी सर आएंगे, नहीं तो इस टाइम में उसे बुलाना पड़ता है कि आ जाओ जल्दी से, अब सर आने वाले हैं। साढ़े चार बजे उसके ट्यूशन वाले सर आते हैं। पर मैंने बोल दिया कि ठीक है, अब उतना भी मत खेलो, थोड़ी देर खेल के फिर वापस आ जाना। फिर वही बोल रहा था कि नहीं मुझे और थोड़ा देर खेलने दीजिए। बोला ठीक है जल्दी आ जाओ, स्वेटर वगैरह पहनना होगा। तो बस फिर से मैं आ चुकी हूँ किचन में और वही है। और बस साढ़े चार बज गए और ठंड का दिन भी है तो अब टाइम हो चुका है चाय बनाने का, तो इसीलिए मैं आई थी। और कुछ मुझे काम भी करना है क्योंकि हस्बैंड आजकल लेट से खाना खाते हैं ना, तो उनके लिए तैयारी करना पड़ता है। वो चावल नहीं खाते हैं, डायरेक्ट शाम में चार साढ़े चार बजे आते हैं, तो फिर रहता है कि नहीं आटा गूँथ कर मैं थोड़ा सा रोटी गरम गरम बना दूँ तो वो खा ले अच्छे से। तो यहीं पे सबसे पहले मैं आई किचन में, आटा मैंने गूँथ लिया है ताकि जब वो आएंगे तो मैं गरम गरम बना दूँगी। और फिर मेरे मन में क्या आया कि फिर रात को हमारे लिए सोचना पड़ेगा कि क्या खाने में मैं बनाऊँ। वैसे हस्बैंड के लिए अंडे की सब्ज़ी रखी हुई है, फिर मैंने बोला कि हमारे लिए फिर रात की चिंता करना होगा, तो मैंने आटा थोड़ा सा ज़्यादा ही गूँथ लिया और फूल गोभी रखा हुआ था, तो बस फूल गोभी को काट कर धोकर रखा है कि मैं उसके फूल गोभी के पराठे बना दूँगी। तो वो आटा गूँथ लिया, फूल गोभी को काट कर धो दिया है ताकि उसका पानी निकल जाए। और यहाँ पर फिर पहले मैंने सोचा नहीं चाय पी लेती हूँ, चाय पी कर थोड़ा सा शरीर में एनर्जी आएगी, मम्मी पापा को भी चाय दे देती हूँ, फिर पराठे के काम में मैं लगूँगी। तो यहाँ पर चाय मेरा अच्छे से बॉयल हो रहा है और मैं चाय को थोड़ा सा कोशिश करती हूँ ज़्यादा पके, ज़्यादा उबालूँ, उसके बाद ही पीने में ज़्यादा टेस्ट आता है आता है। तो बस अभी फ़िलहाल तीन कप ही चाय बनाई हूँ, मेरे लिए, पापा के लिए और माँ के लिए। तो चाय पीऊँगी, पहले तो मम्मी पापा को चाय देकर आती हूँ और उसके बाद मैं भी अपनी चाय लेकर बैठ गई थी। और यहाँ पर अबीर भी खेल के आ चुका है, तो मैं उसे बोल रही थी पैर हाथ धो, अच्छे से खेल लिया है, पैर हाथ धोकर अब स्वेटर वगैरह पहनो। वो बोल रहा है नहीं मुझे गर्मी लग रहा है, और होता है बच्चे सब उछलते हैं कूदते हैं तो थोड़ा सा गर्मी लग रहा है, मुझे अब इस टाइम पे बहुत ठंड लग रही थी। तो बस मैंने चाय पिया और फिर वही काम पे लग गई थी। फूल गोभी को मुझे इस चॉपर में चॉप करना है, पहले घिस कर बनाती थी पर ये चॉपर जब से लिया इजी हो गया है, घिसना नहीं पड़ता, इसमें अच्छे से फाइन चॉप में कर लेती हूँ तो अच्छे से हो जाता है फूल गोभी।
और मेरे घर में पराठा, किसी तरह का भी पराठा हो, आलू का पराठा हो, सत्तू का पराठा हो, पराठा मैं फूल गोभी का पराठा हो, ठंड में तो आलू और फूल गोभी कंपलसरी है, ये तो हर घर में ही आजकल होता है। मतलब कुछ बने या ना बने, आलू और फूल गोभी का पराठा बनना तो मतलब बोलते हैं ना कंपलसरी होता है। तो यहाँ पर मैं फ्राई करके बनाती हूँ। तो यहाँ पहले घिस चॉप कर लिया था, फिर जीरा अदरक को भी घिस लिया था और प्याज को देखा अच्छे से भून लिया था मैंने। फूल गोभी को थोड़ा सा मसाला वगैरह ऐड करती हूँ उसमें, तो उसका वीडियो मैंने नहीं बनाया। और बस उसको भी ठंडा करने दे दिया है फूल गोभी। और बस अभी को अबीर को मैंने पढ़ने बैठाया, मतलब ठंडा गया। अब हस्बैंड आए तो उनको बना के मैंने खिला भी दिया है और बाकी सबका नहीं बनाया कि गर्मा गर्म ही बनाऊंगी। तो बस अब मिल रही हूँ मैं नेक्स्ट डे 22 जनवरी। और 22 जनवरी हमारे देश के लिए बहुत ही शुभ दिन था। फाइनली रामलला की प्रतिष्ठा हो चुकी है अयोध्या में। इस दिन का कितना सालों से सबको इंतज़ार था, तो उसी के उपलक्ष्य में हर घर में आज दिया जलाया जा रहा है। एक, एक तरह से छोटी दीपावली ही बोल सकते हैं, दीपावली ही मनाई गई 22 जनवरी को, बहुत ही शुभ दिन था। तो सुबह से मैंने ब्लॉग स्टार्ट नहीं किया था, पर हमारे घर के पास में एक बजरंगबली मंदिर है, वहाँ भी धूमधाम से सारे दिन पूजा हुई थी। और यहाँ पर रात को दीपावली मनाई गई थी। तो यहाँ पर कितना सुंदर से लिखा गया था 22 जनवरी 2024, स्वास्तिक बनाया गया था, जय श्री राम लिखा गया था। तो मैं भी आ गई थी देखने के लिए। पापा ने बोला कि जाओ देख कर आओ, बहुत सुंदर लग रहा है। घर के पास में ही, मतलब दो मिनट का भी रास्ता नहीं था, घर के पास में बजरंगबली मंदिर है। तो फिर वही मैं निकली घर से। मैं ज़्यादातर घर से निकलती नहीं हूँ और बहुत ही रेयर ही यहाँ पर आती हूँ। कहीं जाना हो तो वही बाइक या गाड़ी में निकलती हूँ, नहीं तो ऐसे मैं निकलती ही नहीं हूँ। पर रात का टाइम था, मैंने बोला नहीं देख कर आते हैं, घर के पास में इतना सुंदर सब कोई आ रहे हैं, देख रहे हैं, तो करना चाहिए, देखना भी चाहिए। अब और माथा भी मतलब प्रणाम भी करके आऊँगी मंदिर में। तो बस वहाँ गई, पाँच दस मिनट के लिए मैं थी, बहुत अच्छा लग रहा था। तो मैंने बोला कि आप लोग को भी दिखाना तो बनता है। और उसके बाद फिर दूसरे मंदिर आ गई थी, घर के पास में है कृष्ण जी का मंदिर है, मतलब पार्थ सारथी, मतलब अर्जुन और कृष्ण, उनका मंदिर बहुत ही सुंदर मंदिर है। कुछ दिन के बाद वहाँ पूजा भी होगी, स्पेशल पार्थ सारथी के नाम से पूजा भी होती है, तो वहाँ भी बहुत दिया वगैरह जलाया गया था, तो वहाँ भी हम देख कर आए।